है लू गाइस वेलकम टू टेक्स्टाइटी ताइम माइम प्रयंका वर्मा इंग तु स्टाट विद रूट एफ एफ फर्ड नाप्र्रेट्ट अप्रेल टॉच्छन नम्र वन वन इस वर्ल्ल हरिटेज देए अब्सॉप्सुर्व आप्रेल ऐटेज वर्ल हरेटेज देहा हर साल 18 एप्रेल को मनाया जाता है और वर्ल्ड हैरिटेज को इंटरनेशनल डे फोर मॉन्यूमेंट्स एंड साइट भी का जाता है और यह सल्विट करते हैं हरसल 18 एप्रेल को इस साल 2019 वेस की थीम रहेगी रूरल लैंड्सकेप्स और टाफ फाइफ युनेशको वर्ल्ड पांच नमबर पर पर है माबोधी टेंपल जो की है बिहार में और इसके साथ हम बागी के एप्रेल के मोस्ट इपरेण डेज बे याद करते हैं तो सेकेंड अपिल को मनाया जाता है वल्ड ऑॉ्टिजम डे ओिजम जाग्रुकता फॉर्थ अप्रेल को मनाया जाता है इंटर safe motherland day और 12th apple को मनाया जाता है international day of human space flight और 17th apple को मनाया जाता है world homopathy day तो world heritage day मनाया जाता है 18 apple को next question which app has become India's first comprehensive financial services app to integrate UPI answer is iti money iti money India के सबसे largest app financial services की जिसको integrate किया है UPI के साथ as a payment method UPI के full-form होती है unified payment interface और UPI एक instant real-time payment system है जो के developed किया है NPCI ने interbank transaction के लिए NPCI के full-form है national payments corporation of India और NPCI के full-form exam point of view से most important है so please remember it next question what is India's rank in the world press freedom index 2019 answer is 140 world press freedom index 2019 में इंडिया की rank है 140 out of 180 countries और ये report release की है reporters without borders RW ने RW जो की एक non-profit organization है जो की है Paris के अंदर और world press freedom index 2019 में टॉप किया है Norway ने जो की पिछले तीन सालों से ये टॉप करती रही है Norway और second country है Finland third है Netherlands और इंडिया है 140 पर नेक्स क्वेशन विच कांट्री विल होस्ट जी ट्वेंटी सामिट इन 2020 आंसोर इस साओधी अरेबिया दो हजार बीस में जी ट्वेंटी सामिट होगी साओधी अरेबिया में और 2019 में जी ट्वेंटी सामिट होगी जपैं में जो की अभी होगी जून के लास्ट वीक के अंगर और लास्ट टाइम यानि की 2018 में जी ट्वेंटी सामिट का पे होगी थी वह होगी थी आजेंटीना में और इस सामिट का अजेंडा है यह इसका अजेंडा है और जी ट्वेंटी में कौन कौन सी कंट्री साती है उनका नाम है जर्मनी, यूएस, अर्जेंटीना, अस्ट्रेलिया, ब्राजिल, चाइना, इंडोनेशिया, फ्रांस, साओध अफ्रीका, साओध कोरिया, इंडिया, यूके, इतली, जैपैन, कानेड मेक्सिको, रश्या, साओधी अरेबिया, टर्की, और यूरेपिन उनियन और जी ट्वेंटी की कंट्रीस को याद करने की एक शॉटकट ट्रिक भी है, गुरु जी सीता अब ऐसे सी एफसी आई में जॉब करती है, तो ये शॉटकट ट्रिक आप गूगल पे भी सर्च कर सकत हो, आपको इजीली मिल जाएगी, नेक्स्ट क्वेशन, नेम दफर सेटलाइट लॉँच पाइन नेपाल, अंसर इस नेपाली सेट वन, नेपाल की पैली सेटलाइट लॉँच हुई है, जिसका नाम है नेपाली सेट वन, और ये एक लो ओर्बिट सेटलाइट है, जो की और नेपाल के पैसिडेंट है, विद्या देवी बंडारी, और साख का हेड़कोर्टर कहां पी है, वो है नेपाल में, काथ मंदू, नेक्स्ट कोईशन, नेम दफर सेटलाइट लॉँच बाइट लॉँच बाइश्रिलंका, श्रिलंका ने पली सेटलाइट लॉँच किया, विद्यूच बाइट लॉट लॉट्टर का लॉट्टर का है, वो है जपान का, और जपान की कैपिटल है, टोक्यो, और जपान की करंसी है, येन. Next question The World Liver Day is observed every year on Answer is April 19th So every year World Liver Day is made on the 19th April To build awareness and understanding the importance of liver in human body And some liver diseases are Hepatitis A, B or C Second is Non-Alcoholic Fatty Liver Diseases Third is Alcoholic Fatty Liver Fourth is Fatty Liver Fifth is Psoriasis of Love Liver Sixth is Alcoholic Hepatitis Seventh is Homochromatosis So World Liver Day is made on April 19th Next question Which peak will get an eco-friendly toilet at a Chinese campsite 7028m above sea level? Answer is Mount Everest Mount Everest peak will be made on the Chinese campsite Which is 7028m above sea level And this will deal with peaks with waste problems Now let's talk about Mount Everest Mount Everest How much is Mount Everest? How much is Mount Everest? How much is Mount Everest? 8848m And this is located on Nepal and China Next question Next question Which organization has launched a 5G use cases lab for banking and financial sector? Answer is Institute for Development and Research and Banking Technology The Institute for Development and Research and Banking Technology organization The RBI And the RBI And the RBI The RBI's present IP governor is Shanti Kandas Next question Which IIT has found a new method to detect breast and ovary cancer? Answer is IIT Roorkee IIT Roorkee IIT Roorkee IIT Roorkee Bajrang Poonia Bajrang Poonia Bajrang Poonia Bajrang Poonia Indian wrestler He is world number 1 In 65 kg freestyle men's category And this is world number 1 This ranking issued United World Wrestling April 17th And Bajrang Poonia 25 years old He wins Asian Games and Commonwealth Games He wins gold medal And silver medal He wins World Championship Last year So Bajrang Poonia Bajrang Poonia World number 1 Indian wrestler Now let's go to the previous day Fast Revision These are 12 questions And the answers In the comment box Try to write it And you will remember it As much as you will remember it As much as you will remember it Question number 1 Which Indian public sector lender Has become the first to shift to EMB chip cards As per the RBI mandate? Answer is Kenra Bank Next question The world's tallest indoor waterfall Has recently been launched in which country? Answer is Singapore Next question Name the third offshore petrol vessels Of the Indian Coast Guard Commission recently? Answer is ICGS Vira Next question Which organizations have launched The first ever pseudo token name Learning coin to educate its employee about blockchain? Answer is IMF and World Bank Next question The second edition of bilateral maritime exercise between Indian navy and Vietnam people navy took place at which area? Answer is Cameron Bay Vietnam Next question The world homophilia day is observed every year on 17th April Next question Who has been appointed as the new prime minister of the state of Palestine? Answer is Dr. Mohamed Satya Next question How many Indians have been listed in the list of time 100 most influential people 2019? Answer is 3 Indians Next question Who discovered the first earth like planet named HD 21749 b? Answer is NASA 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 announced that SpaceX will fly its DART planetary defense mission? What does DART stand for? DART stands for double asteroid redirection test Next question Who was appointed as brand ambassador of bus directing platform Redbus? Answer is Mahinder Singh Dhoni Next question Which platform blocked the access to TikTok app recently in India? Answer is Google So this was our previous day fast revision Thanks for watching me Please like, comment and share And don't forget to subscribe And please press the bell icon